आराध्य अरिहंत प्रभु के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। शासनपति श्रमण bhagwan mahaveer स्वामी के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। जिन शासन देव जिन शासन माता को वंदन। atmagyani सदगुरुदेव युग प्रधान Acharya भगवान के चरणों में अनंत अनंत आस्था के साथ वंदन। आत्मप्रिय मुनिवृंद, आत्मार्थी साधक साधिकाओं, तत्वार्थ सूत्र के माध्यम से हम जीव की चार गति और चार गतियों में जीव कहाँ कहाँ इस लोक में यात्रा करता है और वहाँ कैसे कैसे कर्म भोगता है। नरक, तिर्यंच, मनुष्य का वर्णन चला। देवगति का वर्णन हमने प्रारंभ किया था। देवगति के देव, हम देवों को सुखी मानते हैं पर देव सुखी नहीं है। किस अपेक्षा से? देवों को वहां पर साता के सारे साधन मिले हुए हैं। क्या मिले हुए हैं? क्योंकि उनका वहां पुण्य का उदय है। और आप और हम सब क्या करते हैं? पुण्य को सुख मान के बैठे। ये हमारी भ्रांति है। पुण्य में सुख है ही नहीं, पुण्य में अनुकूलता है। क्या है? अनुकूलता में अगर सुख होता तो जितने भी लोगों को सब अनुकूलता मिलती वो सुखी होने चाहिए, पर है क्या? जितना ज़्यादा उनके पास अनुकूलता के साधन हैं उतने ही ज़्यादा वे अंदर से अतृप्त हैं। देखो आप, राजा महाराजा, बड़े बड़े करोड़पति अरबपति, जिनकी लोभ की सीमा अंत नहीं है। हमारे यहाँ उत्तराध्ययन सूत्र में आता है कि मनुष्य की, जीव की जब अज्ञान दशा में, विभाव दशा में होता है तो उसकी मन की इच्छाएं और कामनाएं कितनी हैं कि किसी व्यक्ति को सोने चांदी रूपों के पहाड़ के पहाड़ दे दिए जाए फिर भी उसकी इच्छा और कामना पूर्ति नहीं होती, यानी तृष्णा पूर्ति नहीं होती। और चाहिए और चाहिए। और देव भी तो क्या है, यही जीव है। यात्रा करते करते वो वर्तमान में जैसे आप मनुष्य गति में बैठे हो वो देव गति में बैठे हो। जब मनुष्य गति में एक व्यक्ति के पास अनुकूलता नहीं है, प्रतिकूलता है, तो वो प्रार्थना करता है अपने परमात्मा से कि मुझे अनुकूलता मिल जाए। अनुकूलता मिल जाए तो कहता है ये अनुकूलता हमेशा बनी रहे ये, और अनुकूलता बढ़ती चली जाए। जितनी अनुकूलता चाहता है, अनुकूलता है ना सकारात्मक पुण्य कर्म का उदय, और पुण्य से आपको अनुकूलता और साता के साधन मिलते हैं। और उन साधनों को और बढ़ाने के लिए, जैसे यहाँ पर राजा महाराजा एक देश दूसरे देश के प्रति आक्रमण करके अपनी अनुसार बनाना चाहते हैं, वैसी देवगति के जीव भी ऐसे ही कर रहे हैं। जिनके पास थोड़ा है और ज़्यादा चाहते हैं, और ज़्यादा है और ज़्यादा चाहते हैं, हीरे जवाहरात माणक मोती, अनुकूलता की, लेकिन वो सब सुखी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सुख पुद्गल में है ही नहीं। उनको अनुकूलता किसकी है? गति की अपेक्षा से, क्षेत्र की अपेक्षा से अनुकूलता है, आसपास के लोगों की तरफ से अनुकूलता है। जैसे नरक के जीव आपस में लड़ते हैं, वैसे देव उतने नहीं लड़ते। वहाँ पे भी युद्ध है, वहाँ पे भी लड़ाइयाँ हैं, लेकिन उतनी नहीं जितनी वहाँ क्षेत्र की वेदना इतनी है जितनी यहाँ पे देवगति में क्षेत्र की वेदना नहीं है, क्षेत्र की अनुकूलता है। लेकिन अनुकूलता में सुख है ही नहीं, क्योंकि अनुकूलता सब किसकी है? पुद्गलों की है। अनुकूलता किसकी है? सुख। आप देख लो, अब यहाँ पे आज की तारीख में जो भी बड़े बड़े हैं, टाटा, बिरला, धीरूभाई अंबानी, इनके परिवारों के अंदर जा कर के देखो, कमी कोई नहीं है, अनुकूलता की कोई कमी नहीं है। एक एक घर में 100-100 200-200 नौकर काम कर रहे होंगे, इतनी व्यवस्था है, इतनी गाड़ियाँ हैं, इतने ड्राइवर है, लेकिन उनके जाके पूछो तो वो सुखी नहीं है, अंदर से अतृप्त है, दुखी है। मैं आज से 20-25 साल पहले की घटना बता दूँ, हम पूना में एक घर पर संयोग से ठहरने का अवसर मिला, तो जिस घर में ठहरे थे, अपना Jain परिवार था, उसकी उस समय में 16 फैक्ट्रियाँ थी। तो जब उसकी वाइफ से चर्चा हुई तो वो कहते मेरा हस्बैंड, उस समय तो इतने मोबाइल का युग नहीं था, 20, 25, 30 साल के पहले की बात है। तो वो कहते कि मेरा हस्बैंड 16 फैक्ट्रियों में घूमता रहता है और महीने में 1-2 दिन यहाँ पे बंगले पे आता है, और उस टाइम भी उसके मोबाइल फ़ोन ये सब चलते रहते हैं। मैं इतनी अशांत हूँ कि जब जब दुखी हो जाती हूँ, बाजू में जाके ध्यान केंद्र में जाकर के ध्यान करके शांति पाती हूँ। इससे तो अच्छा होता कि मेरे पास हस्बैंड होता और एक छोटी सी झोपड़ी होती, दो बच्चे हम आराम से रहते। इतना धन मेरे क्या काम का। जब हस्बैंड मेरे पास रहता नहीं, सारा महीना घूमता रहता है, आज इस गेस्ट हाउस में, आज उस गेस्ट हाउस में, आज उस गेस्ट हाउस में, और फैक्ट्रियों में घूमता रहता है, और यहाँ आता है तब भी उसके फ़ोन छूटते नहीं, हमारे लिए उसके पास समय नहीं, ऐसा पैसा क्या काम। उसी बंगले में दो भाई का परिवार है, उनकी जो माता थी वो कहती 2 एकड़ का बंगला है, इसको मेंटेन करने के लिए 45 नौकर रख रखे हैं, गाड़ी, ड्राइवर, साफ सफाई, माली, ये मैं तो इनको मेंटेन करने में ही रह जाती हूँ। धर्म ध्यान तो दूर गया, किसने किसको क्या काम देना, किसको क्या काम लेना, किसने कोई काम पे आया कि नहीं आया, कि क्या कराना क्या नहीं कराना, उसी में लगी रहती हूँ।
45 नौकर बंगले को मेंटेन करने वाले, हस्बैंड के पास इतनी फैक्ट्रियां, लेकिन परिवार में क्योंकि सुख उन पुद्गलों में है ही नहीं। यही हाल राज देवताओं का समझ लीजिए, उनको पुद्गल पूरी पिछले भोग से पुण्य से उदय से क्षेत्र की अनुकूलता मिल गई, आसपास का वातावरण अनुकूल मिल गया, पर अंदर में सुख जाने की फुर्सत ही नहीं। वो उन्हीं में लगे हुए हैं, उन्हीं को मेंटेन कर रहे हैं, उन्हीं को बढ़ाने में, उन्हीं के चिंतन, उन्हीं की चिंताओं में लगे हुए हैं। देखो, धनिक आदमी को चिंता ज़्यादा है कि गरीब आदमी को चिंता ज़्यादा है? गरीब को तो खाली इतनी चिंता है, रोटी पकड़ा कपड़ा मकान और मेरे बच्चों को मैं कैसे मैनेज करूं। और धनवान को इसकी चिंता नहीं है, पर उसके पास जितना आ रहा है धन पद प्रतिष्ठा परिवार, इसको कैसे मेंटेन करूं, जो मैंने इमेज बनाई है वो कैसी बनी रहे, कहीं जरा सी खंडित ना हो जाए और ये बढ़ती ही चली जाए, उसकी चिंता में कितना वो सच्चा झूठा उल्टा सीधा कितना कुछ करता है। वो सारे कर्म किसके साथ लगेंगे? जो कर रहा है वो भरेगा, है ना। तो हम सबको यह समझना है कि किसी भी गति में सुख नहीं है, किसी भी जाति में लिंग में सुख नहीं है, अनुकूलता में सुख नहीं है। ये भ्रम से बाहर निकल जाओ। सुख जो है वो आपके जीव के पास है। और जो जीव जड़ और जीव का भेद करेगा कि शरीर अलग है और आत्मा अलग है, और जीव में जाकर के जो जिस समय स्थित होगा उस समय उसको सुख का अनुभव होगा। खाली जानकारी ले ली उससे कुछ नहीं होगा, लेकिन जीव को समय देकर के जीव में स्थित होता है, जीव की साथ रहता है, उस समय में उसको अनंत सुख का अनुभव होता है। और वो सुख किसी के परतंत्र नहीं है, न कर्म के परतंत्र है, न व्यक्ति के, न वस्तु के, न स्थान के, न क्षेत्र के, न काल के। जिस समय आप अपने में स्थित होगे उसी समय आपको सुख का अनुभव, और ये सुख बढ़ता ही जाएगा, घटेगा कभी नहीं। ये सुख, और ये सुख शाश्वत है, टेम्परेरी नहीं है। जो अभी आया और थोड़ी देर में चला जाएगा या जा सकता है, वो सब टेम्परेरी है। शाश्वत वो जो पहले भी था, अभी भी है और आगे भी हमेशा रहने वाला है। बस आपकी दृष्टि बदले। क्या बदले? जो दृष्टि पुद्गल में सुख ढूंढने की है, वो दृष्टि जीव में सुख ढूंढने को शुरू कर दी। और जीव में सुख ढूंढने की विधि अगर आपको मिल गई और आप जीव में स्थिर रहते हैं तो आप 24 घंटे आनंद में रहते हैं। आनंद हमारा स्वभाव है, यानी किसका स्वभाव? जीव का स्वभाव। पुद्गल का स्वभाव आनंद नहीं है। पुद्गल किसी को आनंद दे ही नहीं सकते, पुद्गल किसी को आनंद दे ही नहीं सकते। देखो, आप अभी आपके मनपसंद भोजन आपको मिल गया, बहुत इच्छा से कामना से आपने भोजन बनवाया, आपने खा लिया, और आपको भोजन खाने के बाद आपकी जो कामना थी, इच्छा थी, वो पूरी हुई, आपको लगता है मुझे आनंद आ गया। और आपके सारे रिश्तेदार परिचित ने बहुत आपको बहुत भावना से आपने बनाया तो आपको अपने प्रमाण से डबल खिला दिया, प्रमाण से ज़्यादा खिला दिया और आप भी खा गए अपने मन के चक्कर में आकर के कि इतने दिनों के बाद मेरी मनपसंद चीज़ मिली, आपने प्रमाण से ज़्यादा खा ली। अब वो आपको सुख देगी कि दुख देगी? कितने घंटों तक? आपने 10 मिनट के लिए भावना में आकर के, भावुकता में आकर के, मन के पीछे लग के प्रमाण से ज़्यादा खा लिया, प्रमाण से ज़्यादा देख लिया, प्रमाण से ज़्यादा सुन लिया, कोई भी चीज़ ले लो, पांचों इंद्रियों का विषय ले लो, स्पर्श को, है ना, शब्द, वर्ण, गंध, रस, स्पर्श, पांचों इंद्रियों के विषय को आपने एक लिमिट से ज़्यादा भोग लिया। अब वो आपके किस में बदल जाएगा? सारा का सारा जो दुख में बदल जाए वो सुख नहीं है। ये एक कसौटी कस लो, जिसके पीछे दुख छिपा हुआ है वो सुख नहीं है। सुख वो है जो हमेशा बढ़ता जाए, जिसके पीछे दुख नहीं है, शाश्वत है और समाप्त होने का नाम ही नहीं लेता। बस आपका ध्यान नहीं है तो वो दब जाएगा, आपका ध्यान दूसरी तरफ है तो आप उधर बार बार ढूंढ रहे हो। जैसे आप ठोकर खाओगे, जिस समय आपका भान अंदर आएगा उसी समय आपको भीतर से सुख का अनुभव होगा। अगर आप जागरूकता में हो तो आप उस सुख की ओर लग जाए। गलती क्या हो रही है? सुख जितना भी आज तक आपको मिला, भले पुद्गल से भी मिला, वो पुद्गल ने सुख नहीं दिया। आपके मन में एक कामना की पूर्ति हुई, एक कामना जगी, कामना की पूर्ति हुई, और पूर्ति होने के ऊपर जो आत्मा के अंदर सुख था, ऑलरेडी 24 घंटे हैं, वो कामना से दब गया था, वो सुख ऊपर आया कुछ क्षण के लिए, आपको सुख का अनुभव लगा और आपको भ्रम हो गया कि मुझे इस कामना की पूर्ति में मुझे सुख मिला है, तो आपने एक और नई कामना पैदा कर ली, फिर उस कामना की पूर्ति करने में लगे, फिर पूर्ति हुई, एक क्षण के लिए सुख मिला, फिर वापस नई कामना। अब भ्रम क्या है? कामना की पूर्ति में सुख नहीं, सुख तो अंदर है। तो जब जो कामना बिल्कुल नहीं थी तब वो स्वाभाविक सुख ऊपर आया और आपको ऐसा लगा कि मुझे इस पुद्गल से सुख मिल रहा है, इस भोग भोगने से मुझे सुख मिल रहा है, इस अनुकूलता में सुख मिल रहा है। इस भ्रम को ही मिथ्यात्व कहा। ये भ्रम को जितना जल्दी तोड़ दोगे और सीधा आत्मा से संपर्क कर लोगे और आत्मा में के साथ रहोगे तो 24 घंटे आनंद और शांति और सुख में रह सकते हो। ये क्षमता हर जीव की है, पर प्रकट किसको होती है? जो जीव को समय देता है, जीव में ठहरता है। बाकी सब जीव के बिना तो कोई रहता नहीं, लेकिन वो सब अपनी मन बुद्धि इंद्रियों में संस्कारों में ढूंढ रहे हैं और वहीं पे घूमते रह रहे हैं। तो यहाँ पे बात चल रही थी देवताओं की। देवता कितने प्रकार के हैं ये वर्णन चल पड़ा। चौथे सूत्र में हमने देखा था इंद्र सामानिक त्रयस्त्रिशत पारिषद्यात्म रक्ष लोक पालानिक प्रकीर्ण का भी योग्य किल विशिकाश चेक्ष। इंद्र जिसके पास सत्ता है, अधिकार है और सब प्रकार के सुख है, वो इंद्र। सामानिक वो इंद्र के समान है, आयु भी समान है, परंतु उसके पास अधिकार नहीं है, सत्ता नहीं है।
और त्रायस्त्रिस ये देव इंद्र के मंत्री और पुरोहित के रूप में होते हैं। जैसे हमारे यहाँ मंत्री पुरोहित होते हैं, वैसे इंद्र की भी सभा लगती है, उसमें उनके देव जो हैं वो इंद्र और मंत्री पुरोहित के समान होते हैं। इनकी संख्या 33 है, इसलिए त्रायस्त्रिस कहा। प्रत्येक इंद्र के साथ ये 33 33 होते हैं। चौथे प्रकार के परिषद देव, इंद्र की सभा में सदस्य, यानी जैसे पार्षद होते हैं वैसे इंद्र सभा के सदस्य होते हैं, उनको पारिषद्य कहते हैं। पांचवें प्रकार के आत्मरक्षक देव, जैसे यहाँ पे आपके प्रधानमंत्री कहीं जाता है, राष्ट्रपति कहीं जाता है, तो उसके पीछे कौन खड़े रहते हैं? आत्मरक्षक खड़े रहते हैं उनकी रक्षा के लिए। ऐसे इंद्र जहाँ कहीं भी जाते हैं तो उनके रक्षक के पीछे जो शस्त्र लिए खड़े रहते हैं उनको आत्मरक्षक देव कहते हैं। छठे प्रकार के लोकपाल देव, ये इंद्र की जो जो सीमाएं हैं इन सीमाओं के उत्तरदायी देव होते हैं। इंद्र की किसी भी शत्रु का भय नहीं है, फिर भी ऐश्वर्य दिखाने के लिए कि हमारे पास इतने इतना क्षेत्र के हम मालिक हैं, तो वहाँ पे ये देव नियुक्त होते हैं। आठवें प्रकार के देव, सातवें प्रकार के अनेक देव, सेना तुल्य देव, जैसे देश में सेना होती है वैसे इंद्र के पास भी सेना होती है, तो वो सेना तुल्य देव, यहाँ सैनिक और सेनापति दोनों प्रकार के देवों का तात्पर्य है। आठवें प्रकार के प्रकीर्णक देव, ये नगरवासी, जैसे हम यहाँ पे जनता है वैसे वहाँ पे इंद्र के पास भी सामान्य देव जो रहते हैं उनको कहते हैं प्रकीर्णक देव, नगरवासी, सामान्य प्रजाजन के समान। नौवें प्रकार के अभियोग्य देव, जैसे हमारे यहाँ पे हम सेवक सेविकाएं रखते हैं, ऐसे देवताओं के पास भी अभियोग्य देव होते हैं जो दास के समान सेवा करते हैं। कभी सिंह का रूप बना करके उनकी सेवा में खड़े रहते हैं, कभी हाथी के रूप में उनकी सवारी में काम आते हैं। ऐसे विकुर्णा करके जैसे जैसा वो आदेश देते हैं वैसा वो रूप बना करके वे सेवा में खड़े रहते हैं। इनको किलविशिक देव। और 10वें है किलविशिक देव, जो चांडालानी या अस्पृश्य माने जाते हैं। इन देवों का निवास बाह्य भागों में रहता है। ये जैसे अपने यहाँ पुराने समय में, अभी आजकल तो वो खत्म हो गया, पुराने समय था जिनको स्पृश्य और अस्पृश्य मानते थे तो उनको नगर के बाहर रहने का इस तरह का काम देते थे। ऐसे देवताओं में भी इस तरह की व्यवस्थाएं होती है। 10 प्रकार के देव का यहाँ पे वर्णन है। त्रयस्तिशत लोकपाल वर्ज्या व्यंतर ज्योतिष का, व्यंतर और ज्योतिष देवों में त्रयस्तिश और लोकपाल ये दो भेद नहीं होते। आगे कहा, पहले के दो निकाय में दो दो इंद्र होते हैं। भवनपति निकाय और व्यंतर निकाय के दो पहले निकाय हैं, इनमें दो दो इंद्र होते हैं, एक उत्तर दिशा और एक दक्षिण दिशा के स्वामी होते हैं। भवनपति निकाय के असुर कुमार आदि 10 प्रकार के देवों का, तथा व्यंतर निकाय के पिशाचो आदि 8 प्रकार के देवों के दो दो इंद्र होते हैं। इसे निम्नलिखित तालिका में समझाया जाए। असुर कुमार आदि 10 और इनके देवों के नाम बताए, चमरेंद्र, धरणेन्द्र, वेणुदेव, हरिकांत देव, अग्निशिखा देव, पुण्येंद्र, ये 20 प्रकार के इंद्र। और फिर ऐसे ही 32 प्रकार के 16 वाणव्यंतर के, 16 और 16 दो प्रकार के, 32 प्रकार के वाणव्यंतर के देव इंद्र, 20 भवनपति के, 32 वाणव्यंतर के, 2 ज्योतिष के, सूर्य और चंद्र।
और कुल वैमानिक देव के कुल 10, इस प्रकार 64 इंद्र होते हैं। इन 64 इंद्र तीर्थंकर भगवान के सामने झुकते हैं, नमन करते हैं। क्यों नमन करते हैं? आप सारी जिंदगी इन इंद्रों की और देवी देवताओं की माला स्तोत्र भक्ति करते रहो, वो आए नहीं आए उनकी इच्छा है, वो आपके ऊपर मेहरबान हो या नहीं हो। लेकिन जो आत्मा की साधना करता है, आत्मा से परमात्मा बन जाता है, 64 के 64 इंद्र उसके आगे झुकते हैं। क्यों झुकते हैं? उनके पास पुण्य है, लेकिन उनके पास आत्मा की साधना नहीं है। तीर्थंकर भगवान ने आत्मा से परमात्मा ने। यहाँ पर भी देव आते हैं, किसके पास आते हैं? जो आत्मा की साधना करके उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं, उनके अदृश्य रूप से उनके पास आकर के खुशी मनाते हैं, आनंद मनाते हैं, अदृश्य अदृश्य रूप से उनको सहयोग देते हैं, ताकि वो हम नहीं कर पा रहे, ये कोई आगे बढ़ रहा है तो हम उसको ऐसे। तभी तो हमारी दसवीं काल के पहले गाथा में कहा, धम्मो मंगलम मुखीटम ahimsa संयमो तव देवा वीतम नमम संति जस धम्मे सयामनो। जो धर्ममय जीवन जिएगा, धर्म यानी स्वभाव, स्वभाव किसका? आत्मा का। जो आत्मा के स्वभाव में जीता है उसको देवता स्वयं आके नमस्कार करते हैं। पंचम आर्य के लोग क्या कर रहे हैं? देवताओं की स्तुतियां कर रहे हैं और अपनी आत्मा को भूल के बैठे हैं। अगर आप आत्मा की साधना करोगे तो किसी देव की स्तुति करने की जरूरत नहीं। लोगस के पाठ में 64 इंद्र सेवा करते हैं, क्योंकि लोगस के पाठ में 24 तीर्थंकर की स्तुति है और 24 तीर्थंकर की स्तुति में वहाँ एकमात्र प्रार्थना है, आरोग्य बोहि लाभम समाहि वरमत्तमम देंतु चंदे सुनिम्मलैरा ऐचे सुअय्यम पयासैरा सागरवर गंभीरा सिद्धा सिद्धिम। हे सिद्ध भगवान, मुझे सिद्ध गति का मार्ग दिखाओ। कौन सा? वो बोधि मुझे दो जिसके बाद मेरे पास कोई कर्म रोग ना आए। आरोग्य बोहि लाभ, ये शरीर का रोग नहीं। शरीर पे रोग क्यों आ रहा है? रोग का मूल कारण क्या है? कार्मण शरीर। कार्मण शरीर से कर्म निकल कर आता है तो आपके देह औदारिक पे आता है, औदारिक पे आता है, रोग आता है। मुझे वो विधि दो, वो बोध दो जिससे मैं आत्मा के चारों तरफ लगे कार्मण शरीर को क्या करूं? क्षय करूं। आत्मा का पहले तो आत्मा का बोध नहीं होने से तो शरीर को ही सुख के लिए तड़प रहे हैं। आत्मा का बोध हो गया फिर शरीर गौण होगा, और उसके बाद में मुझे उत्तम समाधि की विधि दो। समाहि वर उत्तमम दिंतु, उस उत्तम समाधि के द्वारा मैं अनंत जन्मों के कर्म और इस जन्म के कर्म जितने भी मैंने बांधे हैं, शुक्ल ध्यान में इतनी ताकत है कि आप एक घड़ी और दो घड़ी की सामायिक कर लो। कितनी? एक घड़ी कितनी छोटी है? सिर्फ 24 मिनट की सामायिक। ऐसी सामायिक जिसमें मन का एक विकल्प ना आए, शरीर का एक ध्यान ना आए, पुद्गल का एक समय भी चिंतन ना चले, ऐसी एक सामायिक पूर्ण हो जाए तो केवल ज्ञान यानी अनंत काल के सारे घाती कर्म क्षय हो जाएंगे। और आधी सामायिक की कर ली तो आपको क्षयिक संकेत यानी आधा मिथ्यात्व मोहनीय कर्म का एक भाग दर्शन मोहनीय कर्म क्षय हो जाएगा। आपकी आगे मोह कर्म को क्षय करने की यात्रा चलती रहेगी। 1 2 3 भव में अपना कार्य सिद्ध कर लोगे। अनंत संसारी से परित संसारी और परित संसारी से निकट भवी।
तो ये सारा 32 64 इंद्रियों का वर्णन चला। आगे कहा पितांत लेस्या, प्रथम दो निकायों में पित्त पर्यंत लेश्याएं होती है, कृष्ण लेश्या, नील लेश्या और कापोत लेश्या और पित्त तेजो लेश्या, भवनपति व्यंतर जाति के देवों में। काय प्रविचारा अऐशा। अब शिष्य पूछता कि देव भी क्या संसारियों की तरह काम भोग भोगते हैं क्या? यहाँ गुरु शिष्य परंपरा से चल रहा है संवाद, तो देवताओं के बारे में पूछा, बता रहे, तो फिर उसने प्रश्न पूछा कि वे भी भोग भोगते हैं क्या? तो काय प्रविचारा आ ईशान, ईशान स्वर्ग तक के देव मनुष्यों के समान शरीर के विषय सुख भोगने वाले होते हैं। काम सुख प्राप्ति का नाम प्रविचार है। भवनवासी, व्यंतर, ज्योतिष्क देव और सौधर्म और ईशान स्वर्ग के देव अपनी अपनी देवांगनाओं के साथ मनुष्य की तरह काम सुख विषय सुख का सेवन करते हैं। शेषा स्पर्श रूप शब्द मन प्रविचारा देवो, शेष दो कल्प के देव क्रमशः स्पर्श रूप शब्द और संकल्प द्वारा विषय सुख भोगते हैं। वो शब्द से, स्पर्श रूप शब्द और संकल्प से। इसमें वर्णन दिया है कि तीसरे कल्प तक उत्तर के समस्त कल्पों में वैमानिक देव मनुष्य के समान सर्वांगीण शरीर स्पर्श द्वारा विषय भोग नहीं करते, अपितु अन्य अन्य ढंग से विषय सुख भोगते। तीसरे सनत कुमार, चौथे महेंद्र कल्प के देव अपनी देवांगना का केवल आलिंगन यानी शरीर के स्पर्श मात्र तृप्त हो जाते हैं। यही बात दिव्यांगनाओं के साथ भी होती है। आगे के सर्वा पांचवें और छठे स्वर के देव ब्रह्मदेव लोक और लांतक देव के देव अपनी अपनी देवियों के सुंदर रूप श्रृंगार साज सज्जा को देखने मात्र से संतुष्ट हो जाते हैं, उनकी काम लालसा तृप्त हो जाती है। सातवें आठवें स्वर्ग के देव यानी महाशुक्र सहस्रार कल्प के देव देवियों के मधुर गीत, कोमल हास्य, मीठे वचन, आभूषणों के शब्द सुनने से ही संतुष्ट होते हैं। और उसके आगे 9वें 10वें 11वें 12वें के देव यानी आणत प्राणत आरण अच्युत देव स्वर्ग के देव अपनी अपनी देवियों का मन में चिंतन करते ही संतुष्ट हो जाते हैं। ऐसे देवों को अपनी काम लालसा शांत करने के लिए न देवियों के स्पर्श, न रूप, न सौंदर्य, न देखने, न कर्णप्रिय की अपेक्षा इनकी विषय वासना स्मरण मात्र से शांत है। परे अप्रविचारा, इसके आगे के जो देवलोक हैं, 12 देवलोक के आगे, वो शेष ग्रैवेक और अनुत्तर विमान के देव विषय सेवन से रहित है, यानी वो इतने निर्लिप्त हैं। इसके नीचे यानी 12 देवलोक तक के लोग हमारी ही तरह से जीव वहाँ पे गए, पुण्य से आगे गए, लेकिन फिर भी अंदर में काम भोग वासना है। लेकिन उसके ऊपर के जो देवलोक के जीव हैं, 12 से ऊपर 9 ग्रैवेक और 5 अनुत्तर, इनके ये स्वर्ग देवों के जीव किसी प्रकार की काम वासना नहीं होती। ये देव शांत काम लालसा से परे होते हैं। ऊपर ऊपर के देवों का सुख क्रमशः बढ़ता जाता है। सुख कैसे बढ़ता जाता है? बाहर के पुण्य तो बहुत है, लेकिन वे अंतर्मुखी होने से भीतर के सुख का भी अनुभव करते हैं, क्योंकि यहाँ से ऐसे ऊपर के जो जीव हैं वो सब सम्यक्त्व जीव होते हैं अधिकांश, और वे अपनी वितरागता की साधना में लीन रहते हैं।
क्योंकि ऊपर ऊपर स्वर्ग के देवों की वासना क्रमशः हीन होती है, ये देव नीचे के देवों के से असंख्यात गुणे सुखी रहते हैं। भवन वासिनो असुर नाग विद्युत सुपर्णा अग्नि वातस्थ निरोधि दीप दिक कुमारा। भवनवासी देव 10 प्रकार के हैं। असुर कुमार, अब नाम दिए उन सबके, पहले मुख्य रूप में बता दिया, अब उनके नाम दिए। असुर कुमार, नाग कुमार, विद्युत कुमार, सुपर्ण कुमार, अग्नि कुमार, वायु कुमार, स्तनित कुमार, उद्दिक कुमार, दीप कुमार और दिक कुमार, ये भवनवासी के नाम है। ये सभी देव कुमार कहलाते। इसका कारण है कि सभी देव जन्म से लेकर मरण तक एक सी अवस्था में रहते हैं। यौवन अवस्था को प्राप्त कुमारों के समान वस्त्र आभूषण से सुसज्जित ये आमोद प्रमोद प्रिय होते हैं। इनमें असुर कुमार प्रायः आवासों और कभी भवनों में भी बसते हैं और नाग कुमार आदि सब प्रायः भवनों में ही बसते हैं। आवास और भवन के अंतर यह है कि आवास बड़े मंडप जैसे होते हैं और भवन नगर के समान होते हैं, जो बाहर से गोल भीतर से चौकोर तल को कमल कर्णिका के समान आकार जैसे होते हैं। इन 10 प्रकार के भवनवासी देवों के चिन्ह आदि स्वरूप जन्मना अपनी अपनी जाति के भिन्न है। इन भवनवासी देवों के अलग अलग वर्णन दिया है। अगला सूत्र है 12, व्यंतर के बारे में। व्यंतरा किन्नर किम पुरुष महोरग गंधर्व यक्ष राक्षस भूत पिशाचा। व्यंतर निकाय के देवों के 8 भेद हैं। किन्नर, किम पुरुष, महोरग, गंधर्व, यक्ष, राक्षस, भूत और पिशाच, ये 8 प्रकार के व्यंतर देव है। जो आपको यहाँ पर कहीं किसी को कोई देव लगती है, कोई व्यंतर लग जाते हैं ना, और उनको परेशान करते हैं। इनकी वृत्ति इस तरह की होती है। विविध अंतरों में बसने के कारण इन्हें व्यंतर देव कहते हैं। अंतर का अर्थ है रिक्त स्थान। यद्यपि इन देवों का उपपात स्थान रत्नप्रभा नारकी के 1000 योजन मोटे रत्नकांड के ऊपर नीचे 100 योजन छोड़कर मध्यवर्ती 800 योजन क्षेत्र है, फिर भी इनका वैशिष्ट्य है कि ये अपने निवास स्थान को छोड़कर तिर्यक लोक में, जो मध्य लोक है, तिर्यक लोक में, पर्वतों की गुफाओं में, कंदराओं में, वृक्षों में, जैसे पीपल के पेड़, वट के पेड़ है ना, ऐसी जहाँ सुनसान जगह, ऐसी जगहों पर रहते हैं, खाली पड़े आवासों में बनाते हैं। इनमें से कुछ को तो मनुष्यों की सेवा सहायता भी करते हैं, कुछ तो। और 8 प्रकार के व्यंतर देवों के नाम इस प्रकार है जो किन्नर किम पुरुष बताए। प्रत्येक व्यंतर के उत्तर भेद भी है। किन्नर के 10, मोहरक के 10, गंधर्व के 12, यक्ष के 13, राक्षस के 7, भूत के 9, पिशाच के 15 उत्तर भेद है। इस प्रकार 8 प्रकार के व्यंतर 86 उत्तर पदों में व्यतीत है। ये भवनवंशी और व्यंतर का वर्णन हुआ। आगे कहते हैं ज्योतिष। ज्योतिष का सूर्यास्त चंद्रमसो ग्रह नक्षत्र प्रकीर्ण तारकाश्च। ज्योतिष देव 5 प्रकार के हैं, सूर्य, चंद्रमा, ग्रह, नक्षत्र, प्रकीर्ण और तारे। अब यहाँ तक तो हो गया भवनवासी और व्यंतर। आगे हैं जो हमको आकाश में दिखते हैं, सूर्य, चंद्र, ग्रह, नक्षत्र और तारे। इन ज्योतिषकों में बहुत से चल हैं और बहुत से अचल हैं। जो हमारे यहाँ पे दिख रहे हैं ढाई द्वीप में वो तो चल हैं, बाकी बाहर के जो है वो अचल हैं।
इनके गमन से ही काल का व्यवहार है। ये व्यवहार काल में रात दिन है ना, साल वर्ष, इन जहाँ जहाँ ये ज्योतिष चक्र के चल हैं वहाँ पर ये इनका प्रभाव। ज्योतिष देव चमकीले होने के कारण ज्योतिष कहलाते हैं। ये सभी ज्योतिष देव मध्य लोक में रहते हैं। मेरु के समतल भूभाग से 790 योजन की ऊंचाई में ज्योतिष चक्र के क्षेत्र का आरंभ होता है। 900 योजन पर इसका अंत होता है। इस प्रकार कुल 110 योजन में यह ज्योतिष चक्र व्यवस्थित है। सम पृथ्वी से 800 योजन की ऊंचाई पर सूर्य के विमान है। वहां से 80 योजन की ऊंचाई के चंद्र का विमान है। वहां से 20 योजन की ऊंचाई तक में ग्रह, नक्षत्र और प्रकीर्ण तारे हैं। तारे का मतलब ही कुछ तारे अभी अनियतचारी हैं, कभी सूर्य चंद्र के नीचे भी चलते हैं और कभी ऊपर भी चलते हैं। ज्योतिष देव और विमान अत्यंत प्रकाशमान है। उनके शरीर की प्रभा ज्योतिष से समान दीप्तमान है, तथा उनके विमान में दिग्मंडल ज्योतित होते हैं, जिसके कारण ये देव ज्योतिष देव कहलाते हैं। अब आगे इनके बारे में बता रहे हैं 14वें सूत्र में, मेरु प्रदक्षिणा नित्य गतियो नृलोके। ये सब ज्योतिष देव मनुष्य लोक के सुमेरु पर्वत की प्रदक्षिणा देते हुए निरंतर गमन करते हैं। जो 5 प्रकार के ज्योतिष देव हैं, ये मेरु पर्वत की सुमेरु मनुष्य लोक में जो सुमेरु पर्वत है उसकी प्रदक्षिणा देते हुए निरंतर गमन करते हैं। 2.5 द्वीप और 2 समुद्रों में मनुष्य लोक है। मनुष्य लोक कौन सा है? 2.5 द्वीप और 2 समुद्रों में मनुष्य लोक है। मनुष्य लोक मानुषोत्तर पर्वत तक है। इस लोक में ज्योतिष देव हैं, वे मेरु पर्वत के चारों ओर सदा भ्रमण करते रहते हैं। मनुष्य लोक में कुल सूर्य और चंद्र 132 हैं। अब आपको यहाँ तक साइंस नहीं पहुंची है, लेकिन केवल ज्ञानियों ने जो सब अपने ज्ञान में देखा वो सब बताया है। मनुष्य लोक में कुल सूर्य और चंद्र 132 हैं। जैसे जम्बूद्वीप में 2, लवण समुद्र में 4-4, धातकी खंड में 12-12, कालोदधि समुद्र में 42-42 और पुष्कराज में 72-72 सूर्य चंद्र है। एक चंद्र के परिवार में एक सूर्य, 28 नक्षत्र, 88 ग्रह और 66,975 करोड़ा करोड़ी तारे होते हैं। तत्कृत काल विभाग, घड़ी पल आदि का काल का विभाग इन्हीं चर गतिशील ज्योतिषकों के द्वारा होता है। ज्योतिष देवों में गमन से ही काल व्यवहार बनता है। काल का विभाग ज्योतिष देवों के विशिष्ट गति पर निर्भर है। काल दो प्रकार का, एक व्यवहार काल और एक दूसरा है निश्चय काल। सेकंड, मिनट, घड़ी, मुहूर्त, दिन, रात, पक्ष, मास आदि जो स्थूल काल है इसको हम व्यवहार काल कहते हैं। यह सूर्य चंद्र आदि ज्योतिषकों की नियत गति पर अवलंबित होने के कारण उससे ही जाने जा सकते हैं, तो इसी को निश्चय काल का बोध होता है। इसी से निश्चय काल का बोध होता है। समय, निश्चय काल को समय, आवलिका आदि सूक्ष्म काल विभाग उससे नहीं जाने जा सकते। स्थान विशेष में सूर्य के प्रथम दर्शन से लेकर स्थान विशेष में जो सूर्य का अदर्शन होता है, इस उदय और अस्त के बीच की सूर्य की गति क्रिया से ही ही दिन का व्यवहार होता है। इसी तरह सूर्य के अस्त से उदय तक की गति क्रिया से रात का व्यवहार होता है। मुहूर्त, दिन, रात या तीसवा भाग है। पक्ष 15 दिन रात, 2 पक्षों का मास, 2 मास की ऋतु, 3 ऋतु अयन, 2 अयन, वर्ष 5 वर्षों का युग, अनेक प्रकार का जो काल विभाग सूर्य की गति क्रिया से किया जाता है। जो क्रिया चल रही है वह वर्तमान काल, जो होने वाली है वह अनागत काल, जो बीत चुकी है वह अतीत काल। ये काल गिनती में आ सके, संख्या है जो गिनती में आ सकता है, असंख्य जो गिनती में नहीं जाता, जैसे पल्योपम, सागरोपम आदि, इनका कोई अंत नहीं है। बाकी की चर्चा।